Hello friends, स्वागत है आप सभी का ravi sir uk wale में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो लेके आए हम उत्तराखंड एसएससी के लिए, जिसमें हम टेन प्लस टू और ग्रेजुएट लेवल एग्जाम की जो बात है वो करने वाले हैं। ये वीडियो आपके समूह कनिष्ठ सहायक जो आने वाले एग्जाम है, VDO, VPDO और प्रवक्ता का एग्जाम, उसमें आपको पता है कि एक सेक्शन आता है आपका जनरल नॉलेज GK GS का, जिसमें सामान्य अध्ययन के बारे में आपको 40 marks के क्वेश्चन पूछते हैं। तो उसी की यहाँ पर सीरीज़ मैंने चला रखी है, जो कि आज हमारी चौथी क्लास है, जिसमें हमने indian history को सबसे पहले लिया है। इससे पहले जो क्लास मैंने डिस्कस की थी सिंधु घाटी सभ्यता पाषाण काल से, और थोड़ा इंट्रोडक्शन इसका करा लिया है। तो आज हम सिंधु घाटी सभ्यता Indus valley civilization में देखेंगे कि पार्ट टू इसका जो भी चीज़ें छूटी हुई थी पार्ट वन में, उन सभी को मैंने इसमें कवर कर रखा है और कुछ क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूँ मैं यहाँ पर से, जो कि इस टॉपिक से पूछे जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर दो वीडियो में आपका यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता पूरा हो जाएगा। उसके बाद में हम वैदिक सभ्यता में चलेंगे, ठीक है। तो I hope आपको इतना समझ में आ चुका होगा। इसके अलावा आप यहाँ पर uksssc की आप यहाँ पर एक हज़ार plus previous year question series को देखना ना भूलिएगा। आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है ये, जो कि 500 के आसपास क्वेश्चन हो चुके हैं। ये सीरीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर लिंक से आपको नहीं दिखता है तो फिर आप यहाँ पर playlist में जाके इसको देख लीजिएगा। साथ ही यहाँ पर uttarakhand की जीके, जिसमें मैंने उत्तराखंड का भूगोल यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, जिसमें मैंने 10-12 क्लास ले ली हैं। अगर आपने वो भी नहीं देखी है तो आप उसको देखिएगा। वहाँ पर से मैंने उत्तराखंड की नदियाँ वगैरह, उत्तराखंड के दर्रे और चोटियाँ, प्रमुख ग्लेशियर्स और उत्तराखंड का भौगोलिक विस्तार, ये सारी टॉपिक को मैंने वहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। तो आप उनको देख के वहाँ पर से अपना कवर कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप यहाँ पर टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं मेरे अभी तक, तो टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़िएगा। यहाँ से आपको क्या फ़ायदा होने वाला है, सबसे पहले आपको यहाँ पर pdf मिलेगी, जो भी मैं क्लास यहाँ पर ले रहा हूँ। यहाँ पर आप फाइल सेक्शन में जाएंगे तो इस तरीके से यहाँ पर pdf अपलोड कर रखी है मैंने, तो वो pdf को आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आप डिस्कशन कर सकते हैं, जो भी आपको डाउट है वो सारी चीज़ें पूछ सकते हैं। और मैं यहाँ पर क्वेश्चन भी देता हूँ, जैसे कि रीजनिंग के क्वेश्चन दे दिए, कभी कभी कंप्यूटर के क्वेश्चन दे दिए, या फिर करंट अफेयर का कोई टॉपिक डिस्कस करना हो तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर सेंड कर देता हूँ, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और हम देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो कि सिंधु घाटी सभ्यता से हैं। यहाँ पर मैंने जो भी क्वेश्चन आज लिए हैं ये पिछले वाली क्लास से लिए हैं, जो कि हमने डिस्कस कर लिए हैं। तो आज हम इनको क्वेश्चन के फॉर्म में देखते हैं कि किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका, मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? तो मोहनजोदड़ो की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि इससे पहले वाली क्लास में मैंने जब मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और सारी चीज़ें समझाई थी, तो मोहनजोदड़ो के बारे में बताया था कि ये सिंधु नदी घाटी के किनारे की सभ्यता है और ये पाकिस्तान का लरकाना जिला है, जो कि मोहनजोदड़ो वहाँ पर स्थित है, ठीक है। राखलदास बनर्जी थे जिन्होंने मोहनजोदड़ो की यहाँ पर खोज की थी।
अगर आपको ज़्यादा डिटेल में देखना है तो इसकी प्रीवियस ईयर नहीं सॉरी प्रीवियस क्लास देख लीजिएगा, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता करके है, तो इसके लिंक में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको देख लेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो कालीबंगा जो कि कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान या फिर पंजाब। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राजस्थान में, और ये है घग्गर नदी के किनारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो सिंधु घाटी की सभ्यता के जो लोग थे वो पशुपति नाथ की पूजा करते थे। मैंने आपको पिछली वाली क्लास में दिखाया था कि एक मूर्ति दिखाई थी जिसमें पशुपति नाथ की मूर्ति थी, जिसमें कि तीन सर थे उनके, और उनमें हाथी, घोड़ा, सिंह और ये चीज़ें दिखाई गई थी। तो अगर आपसे पूछ लिया जाएगा तो आप इसका आंसर पशुपतिनाथ की करेंगे, ठीक है। इसके अलावा मातृ देवी की पूजा यहाँ पर की जाती है, लेकिन ये ऑप्शन में है नहीं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? हमें बताना लिपि कौन सी है, तमिल, ब्राह्मी, अरबी या फिर ज्ञात नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ज्ञात नहीं है, क्योंकि मैंने जब सिंधु घाटी सभ्यता शुरू ही किया था तो वहाँ पर बताया था कि यहाँ की जो सभ्यता है वो एक लिखित रूप में नहीं है, ठीक है। तो जो भी हमको साक्ष्य मिलते हैं यहाँ पर के, वो हमको पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं, और यहाँ पर जो भी साक्ष्य हैं वो लिपि के फॉर्म में नहीं है। तो इसी वजह से है भी तो लिपि के फॉर्म में वो पढ़ी नहीं गई है, ठीक है। जो भी लिपि अगर ज्ञात है भी कुछ तो वो पढ़ी नहीं गई है, इसी वजह से हम इसको कह सकते हैं कि ये ज्ञात नहीं है। अगला क्वेश्चन, मर्तकों का टीला किसे कहा गया है? तो मर्तकों का टीला कौन सा स्थल है जिसको कहा गया है? लोथल, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या फिर लरकाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो, जिसको मर्तकों का टीला या फिर प्रेतों का टीला भी कहा जाता है या फिर भूतों का टीला भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो हड्डियाँ मिली हैं मनुष्य के नर कंकालों की, वो एक सामूहिक रूप में मिली हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब एक ही स्थान पर इतनी ज़्यादा मिली हैं कि हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पर कोई ग्रुप में फाइट हुई होगी या फिर नरसंहार हम जिसको बोलते हैं वो चीज़ हुई होगी, इसी वजह से वहाँ पर टीला टाइप का हड्डियों का दिखाई दिए मिलता है। तो इसी वजह से इसको हम मोहनजोदड़ो को मर्तकों का टीला कहते हैं, ठीक है। अगला यहाँ पर हम देखते हैं कुछ और स्थल जो कि हमने एक पिछली वाली क्लास में डिस्कस किए थे। सेवन स्थल हमने यहाँ पर जो कि सात नगरों की संज्ञा दी गई थी सिंधु घाटी सभ्यता में, उनको हमने डिस्कस किया था। लोथल हो गया, आपका राखीगढ़ी हो गया, ये सारी चीज़ें आज हम पढ़ेंगे। अब पहला है यहाँ पर आज की क्लास का रोपड़। रोपड़ कहाँ पर है ये देख लेते हैं। इसका जो स्थान है वो है पंजाब में, और इसकी जो खोज की थी वो की थी उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन के बीच में, और खोजकर्ता जो थे उनका नाम है यज्ञदत्त शर्मा। और ये जो नदी है ये है पंजाब में सतलज नदी प्रवाहित होती है, तो इसी वजह से ये सतलज नदी के किनारे स्थित है। इसकी क्या विशेषता है, इसको हम आधुनिक नाम इसका जो है वो रूपनगर है। और रोपड़ से आप रूपनगर याद कर सकते हैं। और इसकी तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो रोपड़ है वो स्वतंत्रता के बाद उत्खनित किया गया पहला स्थल है। जैसे कि आपको यहाँ पर इसकी डेट से पता चल रहा है कि उन्नीस सौ तिरपन में इसका उत्खनन किया गया था। तो पहला स्थल है जिसको हमने स्वतंत्रता के बाद खोजा गया था। यहाँ के जो साक्ष्य मिलते हैं वो देख लेते हैं। मलिक, मालिक के साथ कुत्ते को दफनाने के साक्ष्य जो कि रोपड़ से मिले हैं, एकमात्र साक्ष्य है जो कि आपको याद करना है। इसके बाद यहाँ पर देखते हैं हम राखीगढ़ी। राखीगढ़ी कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा पर, और ये घग्गर नदी के किनारे है। साथ में अगर इसकी विशेषता देखेंगे तो भारत में जो क्षेत्रफल की दृष्टि से हड़प्पा का जो सबसे बड़ा स्थल है वो यही है, राखीगढ़ी। राखीगढ़ी कौन सा स्थल है? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है, लेकिन कहाँ पर? भारत में, ठीक है। अगर हम ऑल ओवर की बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता में तब नहीं, जब हम बात करेंगे भारत की तब ये रा, राखीगढ़ी सबसे बड़ा होगा। अब यहाँ पर दूसरा देखते हैं गनेरी वाला। गनेरी वाला की क्या खासियत है? ये जो स्थान है ये पाकिस्तान का पंजाब प्रांत में स्थित है और इसकी जो खासियत है सबसे बड़ी वो है कि ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। अब यहाँ पर एक चीज़ देख लेते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से स्थान कौन कौन से हैं। पाकिस्तान में आप जाएंगे तो पाकिस्तान में सबसे बड़ा आपको दिखेगा गनेरी वाला, फिर मिलेगा मोहनजोदड़ो। भारत में अगर देखेंगे तो राखीगढ़ी और फिर धौलावीरा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अगर ऑल ओवर की बात करेंगे तो सबसे पहले आएगा गनेरी वाला, फिर दूसरा आएगा मोहनजोदड़ो, फिर तीसरा आएगा राखीगढ़ी और चौथा आएगा धौलावीरा। तो इस तरीके से ये सिंधु घाटी सभ्यता का क्रम है जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से हम देखेंगे तो सबसे बड़ा सबसे छोटा कौन है, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा कुछ चीज़ें जो कि छूट चुकी थी पिछले क्लास में वो चीज़ को हम डिस्कस कर लेते हैं। इसके बाद इस क्लास को हम एंड करने वाले हैं। तो अन्य तथ्य और साक्ष्य हम देख लेते हैं। तो जो सैंधव समाज था वो मातृसत्तात्मक था, यानी कि यहाँ पर जो भी चीज़ें थी वो देवियों की ज़्यादा पूजा करते थे ये लोग। इसी वजह से ये माना जा सकता है कि यहाँ पर जो भी साक्ष्य मिले हैं वो मातृसत्तात्मक साक्ष्य हैं। जो स्त्री होती थी उनको यहाँ पर शक्ति की देवी या फिर उर्वरता की देवी मानते थे, ठीक है। अगली चीज़ यहाँ पर देखेंगे, मोहनजोदड़ो से एक तीन पत्तियाँ सॉल्ट ओढ़े हुए ध्यानमग्न योगी के साक्ष्य मिले हैं, यानी कि एक दाढ़ी वाला एक इंसान जो कि बिना मूछ वाला है उसके यहाँ पर साक्ष्य मिले हैं जो कि मोहनजोदड़ो से मिले हैं, ठीक है। यहाँ पर एक और साक्ष्य है जो कि सिंदूर के साक्ष्य हैं। सिंदूर के साक्ष्य आपको मिलेंगे नौसारों से जो कि बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। साथ ही यहाँ पर आपको इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर से देखने को मिलेंगे कि यहाँ के लोग किसकी पूजा करते थे। तो पशुपति की पूजा तो करते ही थे, साथ में मातृदेवी की पूजा करते थे और वृषभ की पूजा करते थे, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपको याद करनी है जिनकी ये पूजा करते हैं।
धान की भूसी के साक्ष्य अगर आपसे पूछेंगे तो आप बोलेंगे ये रंगपुर से मिले हैं, ठीक है। तो ये था आज की वीडियो का एंड, और इसमें हमने देखा सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। ये दो क्लास जो कि सिंधु घाटी सभ्यता की, यहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, तो इनको याद कर लेगा अच्छे तरीके से, तो इसके बाद बाहर से आपको कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलने वाला। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर ले और शेयर ज़रूर करें वीडियो को। Thank you so much.